नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का Sarkari Exam Support चैनल में। इस चैनल पर आज हम लोग डिस्कस करेंगे कि SSC MTS havaldar का अगर आप फॉर्म भर रहे हैं तो किन बातों का आपको ध्यान रखना है। ये इसलिए ज़रूरी है कि फॉर्म फिलअप से पहले आपको जानना बेहद ज़रूरी है, नहीं तो आपने फॉर्म फिलअप कर लिया, एग्ज़ाम दे दिए और फिर पता चला कि जब ज्वाइनिंग की टाइम आ रही है तो आपको बहुत मुश्किल हो रहा है। तो इसीलिए आज ये वीडियो लाया हूँ कि कौन-कौन सी गलतियाँ हैं जिसको हमें इग्नोर करना चाहिए या फिर हमें अभी से ही सुधार कर लेना चाहिए ताकि हमें नौकरी से हाथ ना धोना पड़े। तो आज हम लोग कुछ पॉइंट पर डिस्कशन करेंगे जिसके बदौलत आप अपनी नौकरी बचा सकते हैं। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, इसके पीछे आपको एक वैलिड रीजन दिखाता हूँ। ये एक कैंडिडेट हैं जो कि मुझे 2022 वाले MTS में इन्होंने क्या किया था, अब मैसेज किया था कि sir I have doubt regarding OBC certificate, I have taken OBC certificate in April 2021 and in next OBC October 2022, so what is the crucial date for MTS। तो इन्होंने, इनके पास तो बहुत अच्छी बात थी कि सर्टिफिकेट दोनों साल का अवेलेबल था, तो इनका काम चल गया, ठीक है, इनका काम चल गया। तो ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट होते हैं जो कि लास्ट टाइम में सर्टिफिकेट बनवाते हैं, तो आखिर उनको अभी से ही आ, उसका सावधानी को बरतनी चाहिए जिससे कि उनका कैंडिडेचर बाद में कैंसिल ना हो। चलिए आज जानते हैं कि कौन-कौन सी आपको सावधानी बरतनी चाहिए फॉर्म भरते समय। पहला है कि डॉक्यूमेंट मिसमैच नहीं होना चाहिए। कई लोग क्या करते हैं, ये तो हमने देख लिया, कई लोग क्या करते हैं फॉर्म फिलअप करते समय ये ध्यान नहीं रखते हैं कि उनका जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है, एजुकेशनल सर्टिफिकेट है, उसके अंदर कोई मिसमैच नहीं होनी चाहिए। यानी कि अगर आप टेंथ का सर्टिफिकेट नंबर डाल रहे हैं तो बहुत ध्यान से डालिए। आईटीआई का अगर, क्योंकि इक्विवेलेंट सर्टिफिकेट भी कभी-कभी मांगता है, तो आप टेंथ के इक्विवेलेंट भी कोई सर्टिफिकेट दे सकते हैं, तो उसमें रोल नंबर, सर्टिफिकेट नंबर या फिर किसी और जानकारी जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन से संबंधित है वो इसमें मिसमैच नहीं होनी चाहिए, ठीक है। ये डॉक्यूमेंट मिसमैच की मैं बात कर रहा हूँ। दूसरा, कैटेगरी सर्टिफिकेट में किसी तरह का मिसमैच नहीं होना चाहिए। कैटेगरी सर्टिफिकेट यानी क्या हो गया, जैसे OBC, SC, EWS या फिर आप ASM से हैं, आपका जो कोई डिजेबिलिटी सर्टिफिकेट है, ठीक है, यानी जो फिजिकल हैंडीकैप हैं, कोई भी सर्टिफिकेट है उसके अंदर जो है कोई गड़बड़ी नहीं होना चाहिए।
और सेकंड बात होनी चाहिए कि वो क्रूशियल डेट से पहले का होना चाहिए, यानी कि जो फॉर्म भरने का लास्ट डेट होता है, लास्ट डेट से ठीक पहले का होना चाहिए सर्टिफिकेट। लास्ट डेट के बाद का सर्टिफिकेट वैलिड नहीं होता है। तो इसीलिए अगर आपका अभी तक सर्टिफिकेट नहीं बना है तो अभी भी टाइम है, सारे सर्टिफिकेट अभी बनवा लीजिए एक अगस्त से पहले का, ठीक है। तीसरा पॉइंट है कि नेम मिसमैच नहीं होना चाहिए। जैसे कई लोगों का क्या होता है कि फादर नेम और मदर नेम में कुछ कुछ स्पेलिंग मिस्टेक होती हैं, उसको भी आपको क्या करना है कि जल्दी से जल्दी करेक्शन करवा लेना है, क्योंकि वेरिफिकेशन का टाइम बहुत प्रॉब्लम आती है। बहुत सारे लोग मैसेज करते हैं, बहुत सारे बच्चे मैसेज करते हैं कि सर ऐसा प्रॉब्लम है तो क्या करें। तो इसीलिए मैं आपको अभी से बता दे रहा हूँ कि आप ये सब गड़बड़ियों पर ध्यान रखें। फॉर्म भरते टाइम सबसे जो ज़रूरी चीज़ है वो फ़ोन नंबर और ईमेल, ठीक है, ईमेल आईडी, इसको तो बिल्कुल भूल के भी इसमें कोई गलती ना करें, क्योंकि ये नहीं रहेगा तो आपको सारे जो भी कम्युनिकेशन है SSC की तरफ से वो मिल नहीं पाएंगे। तो कम्युनिकेशन मीडियम जो है उसमें किसी तरह का मिसमैच नहीं होना चाहिए, नहीं तो फिर आपकी नौकरी हाथ में आई हुई नौकरी भी चली जाएगी। कैसे होगा? क्योंकि SSC जो है आपको डीवी कह लें कि डीवी का जो लेटर होता है वो ईमेल में भेजती है, या फिर मेल भी आपको मैसेज भी आता है उसका, लेकिन ये दोनों ही आपका गड़बड़ है तो फिर कहाँ से आएगा। और ऐसा नहीं है कि पोस्ट ऑफिस से, आजकल का तो ज़माना है नहीं कि पोस्ट ऑफिस से भेजा जाए, तो इसीलिए आपको इन दोनों को अपडेट रखना पड़ेगा। फ़ोन नंबर भी ऐसा दीजिए जिसको आप हर समय चालू रखते हो, ठीक है। तीसरा है कि अगर आपने कोई मैल प्रैक्टिसेस किया है, यानी कि किसी तरह की कोई गड़बड़ी आप सोच रहे हैं कि घूस देकर हम एग्ज़ाम दे देते हैं, या फिर हम किसी अपने रिश्तेदार के बदौलत जो कि SSC में काम करता है तो उसमें किसी तरह का कुछ गड़बड़ी करके, ठीक है, आप समझ ही रहे हैं, तो किसी तरह का गड़बड़ी करके अगर नौकरी लेना चाह रहे हैं तो वहाँ पे आपको समस्या आ सकती है। और इसके कारण जो है ये जो थर्ड वाला ऑप्शन है ये इसके कारण जेल भी जाना पड़ता पड़ता है। ओके, तो ध्यान रखना है कि ना तो आप किसी तरह के लालच में आइए और ना किसी को पैसे देकर नौकरी लेने की कोशिश कीजिए। अपनी मेहनत से आप नौकरी लीजिए, इससे आप तो एक रिस्क से बच जाएंगे और दूसरा होगा कि आपके पैसे भी बचेंगे। तो इसीलिए ये सारे पॉइंट को आप ज़रूर याद रखिए फॉर्म भरने से पहले। इसके बाद जो है आप फॉर्म जब इसको सही सलामत अपने डॉक्यूमेंट्स को रेडी करके फॉर्म भरेंगे उसके बाद ही तो आपका एग्ज़ाम काम आएगा, नहीं तो फिर क्या है, एग्ज़ाम दे दिए सब कुछ हो गया, पता चला कि आपका ज्वाइनिंग में प्रॉब्लम हो रहा है या ज्वाइनिंग ही नहीं हुआ, तो सारा मेहनत बेकार। इसीलिए ये ज़रूरी था सारे पॉइंट डिस्कस करना आप लोगों के साथ। तो आप लोग के लिए एक टेलीग्राम चैनल भी है, वहाँ पर जुड़ जाइए और बाकी आगे आने वाले वीडियोस के लिए इस चैनल के साथ जुड़े रहिए। उम्मीद करेंगे कि आप लोग हमारी बातों को समझें। अगर किसी तरह का और समस्या है तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। आगे आने वाले वीडियो के लिए आपको चैनल से जुड़ जाना है और आगे मैं कुछ और इम्पोर्टेंट वीडियोस लाने वाला हूं जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। तो बने रहिए चैनल के संग। Thank you.